नमस्कार दोस्तों, बैक टू स्कूल में टॉप 10 ctet 2021 के लिए सोशल स्टडीज़ की वीडियो लेकर आ चुके हैं। And in this video we will try to solve the best questions for CTET 2021। Watch the full video to maximise your result in the exam. तुम्हारी सफलता तुम्हारे हाथ में। 125 प्लस नंबर की हमारी एम के साथ हम इस वीडियो के साथ उतरे हैं, तो ज़रूर देखिएगा। और आपने हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो कर लीजिए। इस हफ्ते में मैं आप लोगों के लिए वो वो चीज़ें डालने वाला हूँ जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में आएंगी। और हमारी ऐप को 10,000 से ज़्यादा लोग इंस्टॉल कर चुके हैं। सब्सक्रिप्शन लीजिए, जैसे कल मीनाक्षी शर्मा ने सब्सक्रिप्शन लिया और उससे पहले अनु डबास ने और प्रदीप यादव ने। इन तीनों की तरह आप भी सब्सक्रिप्शन लीजिए। 31 जनवरी से पहले दोस्त वो सारी चीज़ें आपको करवाने वाला हूँ ऐप में, वो सारी चीज़ें डलने वाली हैं जो डायरेक्ट आपके नंबर को बढ़ाएंगी। तो इंस्टॉल करके सब्सक्रिप्शन लें। पहला क्वेश्चन देखते हैं। एक राज्य जो आधिकारिक रूप में किसी भी धर्म को बढ़ावा नहीं देता कैसा राज्य कहलाता है? धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक, सार्वभौमिक या गणतंत्र? आंसर बताइए दोस्त क्या होगा? धर्मनिरपेक्ष राज्य, ऑप्शन नंबर ए। ऐसा राज्य जिसमें आधिकारिक तौर पर किसी भी धर्म को राज्य के धर्म के रूप में बढ़ावा नहीं दिया जाता। और धर्मनिरपेक्षता से तात्पर्य होता है धर्म को राज्य से अलग रखना, ठीक है, धर्म अलग राज्य अलग, ठीक है, धर्मनिरपेक्ष, सभी धर्मों को एक समान दृष्टि से देखना। अगला है, भारत सरकार के कितने अंग हैं? देखिए संविधान के अनुसार भारत, भारत सरकार के अंग हैं 3। किसके अनुसार? संविधान के अनुसार, संविधान के अनुसार। और वो 3 कौन कौन से हैं? पहला भाग है विधायिका, दूसरा है कार्यपालिका और तीसरी है न्यायपालिका। ठीक है दोस्त, जो विधायिका होती है वो चुने हुए जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनको दर्शाती है, कार्यपालिका कानून को लागू करने के लिए, और न्यायपालिका अदालतों की प्रणाली को दर्शाती है। तो 3 भाग हैं, तो आंसर सी आ जाएगा यहां पर। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी भारत के राष्ट्रपति की योग्यता नहीं है? ठीक है, वह 55 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो। देखिए ये नहीं है, क्योंकि राष्ट्रपति की आयु 55 वर्ष नहीं है। कितनी है बताओ? 35 वर्ष है। कितनी है? 35 वर्ष। तो ये जो पहला ऑप्शन है दोस्त ये गलत साबित यहीं पर हो गया।
अगर राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए आप योग्यताएं देखो तो एक व्यक्ति 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, लोकसभा सदस्य के रूप में निर्वाचित होने की योग्यता प्राप्त हो, यस ये बिल्कुल ठीक है। वह भारत का नागरिक होना चाहिए, यस। उसे किसी भी सरकार या किसी सार्वजनिक प्राधिकरण के तहत कोई लाभ का पद प्राप्त नहीं हो, यानी कि वो नौकरी पर नहीं होना चाहिए, यस। ये तीनों के तीनों बिल्कुल ठीक है, लेकिन ऊपर वाला गलत है क्योंकि इसमें 55 वर्ष लिख रखा है, जबकि यहाँ पर आना क्या चाहिए था, 35 वर्ष। तो ऑप्शन नंबर 1। अगला देखते हैं, राज्यसभा के वर्तमान सदस्यों की कुल संख्या कितनी है। देखिए राज्यसभा की अगर अधिकतम संख्या पूछे, अधिकतम अगर बात करें मैक्सिमम की, तो मैक्सिमम 250 हो सकते हैं। और यहां पर वर्तमान की बात की है, वर्तमान का मतलब है प्रेजेंट, प्रेजेंट में कितनी सदस्यता है, 245। राज्यसभा के वर्तमान सदस्यों की संख्या 245 है और अधिकतम मैक्सिमम पूछा जाए तो कितनी हो सकती है, 250 हो सकती है, ठीक है। और याद रखना एक तिहाई सदस्य हर दूसरे वर्ष में रिटायर हो जाते हैं, वन बाई थर्ड जो मेंबर होते हैं हर दूसरे वर्ष क्या हो जाते हैं, रिटायर हो जाते हैं। ग्राम पंचायत की आय के स्रोत क्या क्या हैं, ग्राम पंचायत कहां से पैसे कमाता है, भूमि और आवास कर, यस, सीमा शुल्क, परिवहन और संचार आदि पर लाइसेंस शुल्क, ये सारे के सारे दोस्त यहाँ पर ठीक हो जाएंगे। यानी कि taxes on land and houses, सीमा शुल्क का मतलब, मतलब होता है कस्टम ड्यूटी, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कस्टम ड्यूटी। ये भी ग्राम पंचायतों के आय के स्रोत है। Licence fee and transport and communication etcetera, yes, ये तीनों के तीनों, तो आंसर होगा उपरोक्त सभी। चलो, इनमें से कौन सा विकल्प भारत में संबंधित उच्च न्यायालयों की स्थापना की तारीख से सही ढंग से मेल खाता है? चलो ठीक है, एक बार देख लेते हैं। मद्रास उच्च न्यायालय, कलकत्ता उच्च न्यायालय और बॉम्बे उच्च न्यायालय की स्थापना 1862 में हुई थी, बिल्कुल ठीक है। लेकिन जो कोलकाता हाई कोर्ट है तीनों में सबसे पुराना है, क्योंकि इसे 1 जुलाई को स्थापित किया गया था, ठीक है। और बाकी के जो हाई कोर्ट रह गए जैसे मद्रास का, बॉम्बे का, वो 15 और 14 अगस्त को उनकी स्थापना की थी, जबकि दिल्ली का जो हाई कोर्ट है उसकी 31 अक्टूबर 1966 को जो है स्थापना हुई थी, सबसे लेट। तो सही ढंग से मेल खाता है कौन सा? बी वाला, कलकत्ता उच्च न्यायालय 1 जुलाई अठारह सौ बासठ।
जो ये मद्रास और जो बॉम्बे है ये क्या नाम है, 14-15 अगस्त को, ठीक है। और ये दिल्ली हाई कोर्ट जो हुई थी वो 31 अक्टूबर 1966 को हुई थी। तो सही ढंग से मेल खाता है, ये राइट है। आपसे पूछा भी जाता है कि कोलकाता हाई कोर्ट का की स्थापना कब की गई, तो 1 जुलाई अठारह सौ बासठ में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनुच्छेद 3 भारतीय घटक में कब प्रयोग किया जाता है? जब नए राज्य का गठन किया जाता है, ठीक है। आर्टिकल जो 3 है उसका प्रयोग तब होगा जब नए राज्य का गठन किया जाए, क्योंकि अनुच्छेद 3 में नए राज्य के गठन और मौजूद राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं अथवा नामों के अंदर परिवर्तन करने का कानून बनाया जा सकता है। अगर आर्टिकल थ्री ए की बात करें तो इसमें इसमें क्या क्या चीज़ें हैं मैंने आपको बता दिया। राज्यों के क्षेत्र या फिर नाम बदलना, उसकी सीमा यानी कि जो बाउंड्री है, ये सारे अनुच्छेद 3 में आते हैं। और किसी भी राज्य की सीमाओं को अलग करके दो या दो से अधिक राज्य बनाना या फिर दो राज्यों को मिलाकर एक राज्य बनाना, ये सब भी अनुच्छेद 3 के अंदर आता है। इसके अलावा किसी भी राज्य के क्षेत्रफल में वृद्धि की जा सकती है। अगर आपको एरिया में किसी राज्य के इंक्रीज करना है तो वो भी इसी से रिलेटेड है। अगर किसी एरिया को आपको डिक्रीज करना है तब भी आर्टिकल 3 रिलेटेड है। और जो मैंने बता दिया सीमाएं, जो बाउंड्री है उसको आगे पीछे करना है, तो ये सारी चीज़ें इसी से रिलेटेड है। अगला देखते हैं अनुच्छेद जो सभी के लिए शिक्षा से संबंधित है, एजुकेशन फॉर ऑल, कौन सा आर्टिकल बताता है? भारत के संविधान में नीति जो नीति निर्देशक तत्व है उसमें अनुच्छेद 45 के अंदर संविधान की घोषणा के 10 वर्ष के भीतर एक प्रावधान किया गया था, जिसके अंतर्गत 14 वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देने का प्रावधान बनाया गया। तो अनुच्छेद 45, आर्टिकल 45, ठीक है। अपने नंबर गिनते रहना और वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और सब्स और जो हमारा बैक टू स्कूल की एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल करके सब्सक्रिप्शन भी लेना है। निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय प्रणाली की एक विशेषता है? प्रधानमंत्री की निश्चित अवधि, बिल्कुल ठीक है, प्रधानमंत्री की निश्चित अवधि होती है और ये संसदीय प्रणाली की एक विशेषता है। और 5 साल होती है या 4 साल होती है? आप नीचे ये आप मुझे ये नीचे क्या करके बताएंगे, कमेंट करके बताएंगे। चलिए आपका एक दो क्वेश्चन मैं टेस्ट भी ले लिया करूंगा। भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? उपराष्ट्रपति।
मई 13 1952 में चुने गए थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, भारत के पहले vice president. The first vice president of India Mister Sarvepalli Radhakrishnan was elected on thirteenth May 1952। ठीक है, और उन्होंने दो सत्रों तक, दो सत्रों तक ये रहे भारत के उपराष्ट्रपति। ठीक है, और इन्हें भारत रत्न भी मिला हुआ है, इन्हें भारत रत्न भी मिला हुआ है 1954 में, ये भी आपको याद रखना है। तो आज की जो क्लास थी दोस्त, उसमें मैंने आपको करवाए बेस्ट क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी आएंगे, तो डायरेक्ट आप पूरी वीडियो को देखें और हमारी बैक टू स्कूल की ऐप को इंस्टॉल ज़रूर करें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्त सब्सक्रिप्शन ज़रूर लें। आपने सब्सक्रिप्शन लिया, आपका एग्जाम क्लियर हुआ, गारंटीड। तो चलिए दोस्त नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, पढ़ते जरूर रहना है। टेक केयर दोस्तों।